हाई गाईस मैं हूँ सिवांस आज मैं फिर से एक नया व्लोग लेकर आ गया हूँ तो गाईस कुछ दिन पहले मैंने आपको वेजेटेबल प्लांट दिखाए थे जो कि आप सभी को बहुत पसंद आये थे लेकिन उट समय प्लांट छोटे थे अब प्लांट बड़े हो गए हैं तो गाईस आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगा और अपने सब्जा दिखाऊंगा आपको भी देखने में बहुत मज़ा आने वाला है लेकिन अगर आपने मेरी चानल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज किर देना मैं आपके लिए अच्छे अच्छी वीडियोस लाता रहूंगा तो गाईस अब हमारे गार्डन में बहुत सारी सब्जिया लग चुकी है हमने उन्हें खाना भी शुरू कर दिया है और वाग खाने में भी बहुत टेश्टी हो रही है अब मैं आपको एक एक करके अपने सारी वेजटेबल्स दिखाऊँगा और उनको तोड़ कर भी दिखाऊँगा इसके लिए मुझे एक टोगरी की जरुट है जो कि मेरे पास पहले से ही है सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ बीज की सब्जी जो बहुत ज़्यादा लगे हुए हैं इनको हम बहुत पहले से खाते आ रहे हैं यह देखें मूली भी अब बहुत बड़ी हो चुकी है यह अपनी पूरी फूल साइज में आ चुकी है हम इसका रोज साराज बनाते हैं अपना आपको यहां से सीधे लेकर जलता हूँ बैगन की सब्जी के पास तो गैस देखें हमारे बैगन कीतने बड़े हो चुके हैं यह देखें गैस यहां पर भी लगे हुए हैं यह वैगन देखने में भी काफी सुंदर और साइनी लग रहे हैं आप भी देखें अब मैं आपको लेकर चलूँगा भिंडी के पॉडे के फास ये देखिए मेरे सामने कितने सारे भिंडिया लगी हुई है इनकी भी हमने सब्दी खाना सुरू कर दी है ये देखिए यहाँ पर बहुत सारे है अब मैं आपको दिखाता हूँ सिम्ला में ये भी खाने लायक हो चुका है और इसकी सब्जी भी बहुत टेस्टी होती है ये देखिए गाइस सिम्ला मिर्चे भी बहुत प्यारी लग रही है जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे सब्दी बिल्कुल और गैनिक है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी होती है ताथ ही हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है ये देखिए सब्जीों की वज़े से मेरे टोक्री फूल हो गई है अब मेरे से उठाया भी नहीं जा रहा है तो गैस आपको हमारा वेज़ेटेबल गार्डन कैसा लगा और मेरे वेज़ेटेबल की वीडियो कैसी लगी कमेंड में बताना और मेरे वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना बहुत जल्द आपके लिए एक नूँ वीडियो आएगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तके लियो के बाई